का GSTV news देख रहे हैं आप, अंदर की बात के साथ मैं हूं मानसी। कर्नाटक विधानसभा चुनाव के बाद अब सबकी नजर राजस्थान के चुनाव पर है। राजस्थान में अभी से सियासी सरगर्मी तेज हो गई है। ऐसे में देखना ये होगा कि क्या कर्नाटक की ही तरह राजस्थान में परंपरा कायम रहेगी।
कर्नाटक की सियासी संग्राम अब नतीजों की राह पर है तो दूसरी तरफ अब राजस्थान के रण की तैयारी है। इस साल के आखिरी में राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव होना है, लेकिन राजस्थान में तो पाँच महीने पहले ही सियासी पारा चढ़ता दिख रहा है। बीजेपी ने राजस्थान में दो दशक से चली आ रही चुनावी रवायत एक बार बीजेपी तो एक बार कांग्रेस के मद्देनजर अपनी तैयारी शुरू कर दी है, क्योंकि परंपरा के मुताबिक इस बार बीजेपी के हाथ में राजस्थान की सत्ता आनी है। पीएम नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक में हो रहे मतदान वाले दिन यानी बुधवार को बीजेपी चुनाव अभियान का श्री गणेश कर दिया। इस दिन पीएम मोदी राजसमंद और सिरोही में सरकार और पार्टी के कार्यक्रम में शामिल हुए। पीएम के इस दौरे को चुनावी शंखनाद इसलिए भी कहा जाना सही है क्योंकि इस बार बीजेपी ने विधानसभा चुनाव मोदी के चेहरे पर लड़ने का ऐलान कर रखा है। ऐसे में ये तो साफ है कि चाहे वसुंधरा राजे हो या पार्टी के नए नबेले प्रदेश अध्यक्ष चंद्र प्रकाश जोशी, चुनावी कमान किसी को नहीं सौंपी जाएगी। बड़ा सवाल ये है कि आखिर दो बार राजस्थान के सीएम रहे वसुंधरा राजे की इस बार चुनाव में क्या भूमिका रहेगी। Bureau report, GSTV.